ये सब ही जानते थे कि बिग बॉस में अगर अक्षरा सिंग जाएंगी तो वो पवन सिंग के नाम का जिक्र जरूर करेंगी लेकिन ये किसी को नहीं पता था कि अक्षरा सिंग बगेर पवन सिंग का नाम लिये भी शो में बहुत अच्छा करेंगे लेकिन पवन सिंग का जिक और ना हो अक्ष्रा के लाइव के चैप्टर में ऐसा हो ही नहीं सकता सबसे विवादास्पत या यू कहले कि most controversial अगर अक्ष्रा सिंग के जीवन में कुछ रहा है तो पवन और उनका अफेर ही रहा है और आज भी ये दोनों उस चीज को भूल नहीं पाए बोज़कूरी के तक ना ही उनके खिलाफ कुछ बोले आपको बता दे कि OTT प्लेटफॉर्म पे भले ही अक्ष्रा सिंग पवन सिंग का नाम नहीं ले रहेंगे लेकिन जब वो बिग बॉस के घर में जाएंगी और जब ये शोर टेलीवीजन पर टेलीकास्ट होने लगेगा सलमान इसके होस्ट ह जाएंगे तब अक्ष्रा सिंग अपने इस चैप्टर को जरूर उभारेंगी ये सभी जानते हैं कि अक्ष्रा एक उम्दा खिलाडी है उन्हें कब कहा कैसे अपने पत्ते खोलने हैं उन्हें पता है यहां अभी अक्ष्रा सिंग अपने बल पर यानि कि ये लोगों को बता देना चाहती है कि वो अपने बल पर बिग बॉस के घर में गई है अब बिग बॉस OTT से जब ये शो तेलेवीजन पर आएगा तब जब अक्षरा सिंग घर में आएंगी सलमान उसके होस्ट होंगे तब अक्षरा सिंग अपना सबसे Controversial या यू कहले तुरुप का पत्ता तब वो खोलेंगी क्योंकि वो जानती है कि कहां कब कैसे क्या बोलना है वैसे आपको बता दें कि ये पहली मर्तबा नहीं है कि पवन सिंग का नाम लिए बगैर अक्षराचम की हो अभी फिलहाल कई सालों से देख लीजिए कि अक्षरा क induce कि लेना है जिससे उनके लिए क्या profit होगा क्या लौस होगा इस वक्षरा सभी को साथ लेकर चलना चाहीं फिर वो चाहे पवन की फैण साथ सभी के साथ सभी की फैन्स को ले कर रही है लेकिन यह तैह कि बिग बॉस के शो में जब वो सल्मान के सामने होंगी जब बिग बॉस को ओस्ट समानख करेंगे तब अक्ष्रा सिंग अपने और पवन सिंग के अध्याय को जरूर खोलेंगे बोच्पूरी जगत की होट और मसालेदार वासिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें